बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube English literature channel. तो जी आज हम बात करने वाले हैं वेरी इंपॉर्टेंट स्टोरी की, अफ्रीकन स्टोरी की, जो कि है SUN RISES ON THE VELD, किसी वादी पर सूरज का तुलू होना, which has been written by Doris Lessing in 1975. So without wasting any time, let's get started. Okay जी, सबसे पहले हम बात करते हैं राइटर की बायोग्राफी के बारे में। She was born on October 22, 1919 in Iran and she was died on November 17, 2013 UK. So वो ब्रिटिश राइटर थी और इनकी नॉवेल्स और शॉर्ट स्टोरी जो थी वो बहुत ज़्यादा कंसर्न करती थी सोशल इश्यूज़ के साथ और पॉलिटिकल इश्यूज़ के साथ जो कि ट्वेंटियथ सेंचुरी में पाए जाते थे। और she was awarded Nobel Prize in 2007। और इनका जो first novel, first book publish हुई थी वो थी the grass is singing 1950। She wrote a lot of short stories collection, novels. She was also fiction writers, uh, poet as well as dramatist of 20th century. You can see her works in your screen. जब हम चलते हैं अपनी समरी की तरफ, सबसे पहले मैं आपको इस पोइम का, इस शॉर्ट स्टोरी के टाइटल का जो है मफहूम वो बताती चलूँ। SUN RISES ON THE VELD. Veld कहते हैं एक ग्रेसी लैंड को, ग्रेसी वैली को, ठीक है। उस वैली पर जब सूरज अपनी रोशनी बखेरता है तो हर चीज़ वाज़ेह हो जाती है। हम नेचर को इजीली ऑब्ज़र्व कर सकते हैं, करीब से देख सकते हैं। जब सूरज की रोशनी हम पर पड़ती है, ज़मीन पर पड़ती है, तो क्या होता है, हर चीज़ हम पर वाज़ेह हो जाती है। जो चीज़ें धुंधली दिखाई दे रही होती हैं, जो चीज़ें हमें गलत दिखाई दे रही होती हैं, वो भी हम सूरज की रोशनी हम पर वो चीज़ें वाज़ेह कर देती हैं। हम हर एक चीज़ को वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं। और यही स्टोरी में बताया गया है कि जो चीज़ें हम इमेजिन कर रहे होते हैं, जो हम समझ रहे होते हैं, जब वो दिन की रोशनी में या हकीकत की रोशनी में हमें दिखाई जाती हैं तो वो बिल्कुल हमारे इमेजिनेशन से उलट होती है। इसी तरह हम इस शॉर्ट स्टोरी में देखते हैं कि 15 इयर्स ओल्ड बॉय है जो कि ये इमेजिन करता है, ये सोचता है, ये थिंकिंग रखता है कि he can change his whole world, he can change each and everything in this world.
और जो इसके इर्द गिर्द है, इसको लगता है वो हर चीज़ इसके अंडर कंट्रोल है। इवन कि इसके पेरेंट्स भी वो समझता है कि मेरे अंडर कंट्रोल हैं, कि मैं जब कोई हरकत करता हूँ इनको पता ही नहीं चलता, इतनी चालाकी से मैं कर जाता हूँ। It's mean कि मैं अगर ये कर सकता हूँ तो मैं पूरी दुनिया को कंट्रोल कर सकता हूँ। वो लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझे बगैर, जाने बगैर हर चीज़ जो है वो सोच रहा है कि मेरे अंडर कंट्रोल है। बट उसकी लाइफ तब चेंज होती है जब वो वैली पर, एक ग्रेसी वैलेट पर एक बक को, एक हसीनो जमील जवान बक को मरते हुए अपनी आँखों के सामने देखता है और वो कुछ नहीं कर पाता। तब उसको लाइफ की रियलिटी के बारे में पता चलता है। That he feels like the master of all that surrounds him, but he didn't do anything for buck or an animal, and then how he can change this whole world. अब हम इसके क्रिटिकल एनालिसिस की तरफ आते हैं। जो 15 इयर्स ओल्ड बॉय है वो अपने आप को सुपीरियर समझता है, मास्टर समझता है इस पूरी दुनिया का, हर उस शय का जो उसके इर्द गिर्द पाई जाती है। इवन कि वो कहता है कि इस चालाकी से मैं बाहर जाता हूँ कि मेरे पेरेंट्स को भी पता नहीं चलता कि मैं किस टाइम उठा और चला गया, और उनकी नींद में खलल भी पैदा नहीं होती जब वो सुबह सुबह अपने घर से चला जाता है। वो हंटिंग करने के लिए जाता है और साथ में अपने डॉग को भी लेके जाता है, लेकिन उनके जो पेरेंट्स होते हैं वो सोए हुए होते हैं, उनको ज़रा ख़बर नहीं होती। इतनी इतनी चालाकी से वो जाता है कि वो समझता है कि मेरी हर चीज़, टाइम, स्पेस, प्लेस, एवरीथिंग, हर चीज़ जो है वो मेरे अंडर कंट्रोल है। वो हर रोज़ ऐसे ही करता है और जब वो अपने बेड पे सोने के लिए जाता है ना तो वो एक स्माइल के साथ सोता है, बिकॉज़ वो कहता है कि मैं सुबह हाफ पास्ट फोर पे उठ जाऊंगा और मैं अलार्म भी लगाता है वो अलार्म को, टाइम को हराने के लिए कि मैं उस टाइम से पहले उठ जाऊंगा, अलार्म से बजने, अलार्म के बजने से पहले उठ जाऊंगा। अपने आप को चैलेंज देता है। वो रिकॉल करता है half past four, half past four till his brain had gripped the word words and held them fast, then he fell asleep at once. वो इतना रिकॉल करता है हाफ पास्ट फोर को, हाफ पास्ट फोर को, तब तक जब तक उसका ब्रेन उस चीज़ को पिक ना कर ले और फिर वो सोने चला जाता है। और ऐसा ही होता है, हाफ पास्ट फोर पे हर मॉर्निंग पे वो उठ जाता है, उस अलार्म से पहले उठ जाता है जो उसने सेट किया होता है, और वो उठ के स्माइल के साथ उस अलार्म नोब को बंद कर देता है। खैर वो फिर सुबह साढ़े चार बजे एक सुबह वो उठ के अपने डॉग को साथ लेके हंटिंग के लिए चला जाता है। वहाँ पे वो जाता है वैलेट पे, उसके सामने से एक बड़ा खूबसूरत बक, एक हिरन, मेल डियर गुजरता है। बड़े रोब से उस वैली पे, उस वैलेट पे वो घूम रहा होता है।
ठीक है? और वो भी हंटिंग के लिए जाता है वहाँ पे। तो कुछ देर हंटिंग करते करते कुछ देर बाद उसको एक अजीब सी क्रिएचर की रोने की आवाज़ आती है। तो वो उस उस आवाज़ को जो है फॉलो करता है तो वो एक जगह पे पहुँच जाता है। जो अफ्रीकन से उस पर पत्थर फेंक रहे थे और उसको मारने की ट्राई कर रहे थे ताकि उसका गोश्त हासिल कर सकें और उन्होंने उसकी वजह से उसकी टांग तोड़ दी थी ताकि वो भाग ना सके। वो देखता है तो ऐसा एक्सीडेंट होता है जो वो ज़िंदगी में कभी भूल नहीं सकता। तब वो रियलाइज़ करता है बक के मरते हुए सिचुएशन को। वो सोचता है कि किस तरह मौत आसानी से आ जाती है, बताती भी नहीं है, फ़ौरन आ जाती है। मौत का तो कोई पता ही नहीं है, टाइम ही नहीं है। अभी ये बक मेरे सामने से शानो शौकत के साथ गुजर रहा था, टहलते हुए, उस तरह, उस प्राउड के साथ, उस एरोगेंट के साथ <clears throat> जिस तरह मैं गुजर रहा था, मैं अपने घर से आया था, मैं इंजॉयफुली भाग रहा था, इसी तरह ये बक भी मेरे सामने से ऐसे ही गुजरा था, लेकिन अभी ये मर रहा है। Then he realized that he cannot control all this world as he believes. वो शान शौकत वाला क्रिएचर, वो फ़ख्र से चलने वाला बक उसके सामने लावारिस पड़ा हुआ था और उसको आंट्स ऐसे चिमक चिपक रही थी, ब्लैक आंट्स, इस तरह जैसे वो ब्लैक वाटर होता है। उन्होंने उसको कवर किया हुआ था, उसकी पूरी बॉडी को इस तरह वो नोच नोच के खा रही थी और वो सिर्फ देख रहा था खड़ा और उसके लिए कुछ नहीं कर सका, बस उसके कराहने की, उसकी पेनफुल वॉइस सुन रहा था। बिकॉज ऑफ दिस सिचुएशन उसकी आंखों में इस कदर आंसू बह रहे थे और पेन की और डर की वजह से, पेन की वजह से जो वो फील कर रहा था, उसके कपड़े, उसके क्लॉथ स्वेटिंग की वजह से भर चुके थे, भीग चुके थे। वो कंट्रोल कर रहा था अपने आप पर, लेकिन वो अपनी उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का भी अंदाज़ा लगा रहा था कि जो मैं सोचता था वैसा कभी हुआ ही नहीं, वैसा कभी हो ही नहीं सकता। बार बार उस बक पे शाउट करता है कि शायद इस शाउट की वजह से ये आंट्स डर के भाग जाएं, लेकिन उन आंट्स को क्या पता वो क्या करती हैं, वो आराम से उसको खाती रहती हैं, उसके ऊपर चढ़ती रहती हैं। और आज इस सुबह उसको ना भूख लगी ना प्यास लगी। आज जिस रूटीन से वो चलता था वो रूटीन ख़त्म हो चुकी थी, वो रूटीन डिस्टर्ब हो चुकी थी। आज वो मौसम चेक किए बगैर ही चला गया कि कैसा मौसम है, शिकार करने वाला है भी या नहीं। ना आज उसको एहसास हुआ था कि वो कितना इर्रिस्पॉन्सिबल था, वो उसको एहसास हो गया था। अब वो कहता था कि मैं हर किसी को बचाऊंगा, हर किसी की मदद करूंगा, Not as God but as human creature. कुछ देने की कोशिश करने का सोचने लग गया कि इस दुनिया को कैसे सरवाइव किया जा सकता है, इस दुनिया में जितनी हा मतलब हार्श चीज़ें हैं उनको कैसे बचाया जा सकता है, कैसे सॉफ्टली हैंडल किया जा सकता है। वो खुद की मिस्टेक पर भी खुद को सज़ा देता था, फॉरगिव नहीं करता था। गलती होती थी लेकिन वो कहता था मैं कर ही नहीं सकता, मेरी गलती नहीं है ये तो, मैं तो बड़ा सुपीरियर हूँ। लेकिन आज उसको रियलाइज़ हो गया था और अब जब उसको उससे गलती होती थी तो वो उस चीज़ को फील करता था, उस उसको दुरुस्त करता था। के साथ ये स्टोरी एंड हो जाती है। अब हम बात कर लेते हैं इसके सिंबल्स की। सबसे पहले सिंबल तो बॉय है इसमें, जो कि बक के साथ रिलेट किया गया है। सेकंड इसमें सिंबल यूज़ की गई है, जब बॉय गन लेके जाता है तो वो सिंबलाइज करता है कि बॉय बहुत सुपीरियर है, कि इतनी चालाकी से वो घर से बाहर जाता है कि उसके पेरेंट्स को पता नहीं चलता। वो टाइम को भी जो है वो मात दे देता है टाइम से पहले उठकर। फिर सेकंड सिंबल है, जब वो वैलेट पे जाता है तो वो देखता है कि कितने फ़ख्र के साथ वो डक बक सॉरी चल रहा होता है। ठीक है, बॉय क्या है, एक क्रिएचर है। वैलेट क्या है, एक नेचुरल ग्रेसी थिंग्स है। वो वहाँ जाके किसको ऑब्जर्व करता है, नेचर को। वहाँ पे जाके देखता है कि नेचर को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, टाइम को, वक्त को कोई कंट्रोल नहीं सक-, कर सकता, मौत को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। थर्ड थिंग है इसमें डाइंग बक की। यहाँ भी बताया गया है कि मौत जो डेथ है वो किसी के बस की बात नहीं है, उसको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। फिर इसमें एंड्स का सिंबल यूज़ किया गया है, वो सिंबल है डेथ की, वो फ्लो कर रही है ऐसे ब्लैक वाटर के जैसे, और ब्लैक किसको बोलते हैं, ब्लैक डेथ की सिंबल होती है, और ब्लैक एंड्स भी डेथ की सिंबल है। सन यहाँ पे रियलिटी की सिंबल है और ग्रेस यहाँ पे नेचर की सिंबल है। अगर हम लिटरेरी DevicesSymbols के बारे में यूज़ करें, इसमें हाइपरबोली यूज़ की गई है, यानी कि एग्जैजरेशन। फॉर एग्जांपल जब वो बोलता है half of half, half past four, half past four, it's mean यहाँ पे एग्जैजरेशन शो करवाई गई है कि किस तरह हमारा माइंड जो है वो बोलता है जब तो उसका माइंड पिक कर लेता है और उसको याद रखता है। यहाँ पे एग्जैजरेशन यूज़ की गई है। फिर यहाँ पे सिमिली यूज़ की गई है, luxury of warm rested body with arm and leg and finger waiting like soldier for a word of command, यानी कि उसकी जो उसका माइंड जो है ना वो एक मास्टर है, और उसकी पूरी बॉडी जो है वो उस मास्टर के लिए लाइक अ सोल्जर काम करती है। सिर्फ एक इशारा, इस एक कमांड चाहिए होती है और वो उसके हुक्म की तामील करना शुरू कर देती हैं। यहाँ पे अगेन सिमली यूज़ की गई है जब वो कहता है the air smelled like a challenge. अब ये हवा जो है ना उसको भी एक चैलेंज की तरह वो समझता है। This is comparing the smell of the air to challenge. फिर यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन यूज़ की गई है, जैसे कि वो कहता है कि waiting for the sun to paint the earth and grass afresh. ये राइटर यूज़ करता है कि मैंने सन पे सन को सन का वेट कर रहा हूँ, इसलिए इस तरह कि वो उग जाए, ठीक है, वो आ जाए, तलू हो जाए और तमाम अर्थ को और ग्रास को एक नए सिरे से पेंट कर दे। फिर यहाँ पे यानी कि यहाँ पे सन को एक पेंटर के साथ तशबीह दी गई है। पे सिमली एक दफ़ा फिर यूज़ की गई है, जैसे कि जब वो अपने घर से निकलता है ना तो इस तरह चालाकी से तेज़ी से निकलता है कि जैसे फ़िश वाटर से निकलती है इतनी स्पीड से, उस तरह वो कहता है कि मैं इस तरह अपने घर से निकलता हूँ। इसकी सेटिंग कहाँ पे रखेगी? In Africa, in a valley near to his house, grassland, एक प्लेन एरिया जो था, प्लेन कहते हैं मैदान को, ग्रासलैंड का ऐसा मैदान जो कि इसके घर के करीब था बॉय के, वहाँ पे सेटिंग रखी गई जिस जो कि मोस्टली एनिमल से भरा रहता है। एरा से बिलोंग करती है, मॉडर्न टाइम ऑफ पीरियड से बिलोंग करती है। ओके जी, अगर इसके थीम्स के बारे में बात करें तो here are two themes, two major themes of the story, life and the death. ये स्टोरी हमें सिखाती है everyone is going to go through death and no one can stop it. कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। You also learn that life is not internal. The boy learns and realizes about death when he sees the buck dying. जब वो अफ्रीकन्स मार रहे थे ना तो वहाँ पे दो लोग थे, एक औरत थी वाइट ड्रेस में, उसके पास बेबी पकड़ा हुआ था, और एक मैन था ब्लैक ड्रेस में जो कि पत्थर मार रहा था उसको, बक को। तो वो भी सिंबल्स हैं। बेबी जिस औरत ने पकड़ा हुआ है वो सिंबल है लाइफ की, और मैन ब्लैक ड्रेस वाला वो सिंबल है डेथ की।
Thanks for watching. दुआ में याद रखिएगा and don't forget to subscribe my channel and never forget press the bell icon for more updates. Thank you so much. Allah Hafiz.